नमस्कार दोस्तों, मैं Ramu Kumar Yadav education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का हमारा practice set, यानी कि हमने पिछली वीडियो जो आरंभिक पठन कौशल था उसको पढ़ा। हमने बताया था कि उस थ्योरी को पढ़ने के बाद हम उससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराऊंगा जो कि एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो अगर आप प्राइमरी super tet की तैयारी करते हैं तो आप हमारे वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि हमारा जो वीडियो है ये शिक्षण कौशल के अंतर्गत जो दस नंबर का पार्ट है उसके अंतर्गत जो आरंभिक पठन कौशल है उस टॉपिक के अंतर्गत हम ये Practice set करा रहे हैं। तो अगर आप थ्योरी नहीं देखें तो जरूर थ्योरी देखिएगा, उसके बाद Practice set को लगाइएगा। तो चलिए दोस्त सीधे चलते हैं अपने Practice set पर। प्रश्न नंबर वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन मौन पठन की विशेषता नहीं है। देखिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मौन पठन के बारे में मैंने थ्योरी में बताया था आप लोगों के लिए, तो थ्योरी को जरूर देखिएगा। इसमें से कौन सा मौन पठन की विशेषता नहीं है, ये चीज आपको बताना है। देखिए पहला ऑप्शन भी मौन पठन की विशेषता है, दूसरा ऑप्शन शिक्षक की ही देख रेख में देख रेख में किया जाता है। अब ये जरूरी नहीं है कि मौन पठन शिक्षक की ही देख रेख में किया जाता है। हम भी तो कभी-कभी पढ़ते हैं, जब अपने मतलब कि अपने जहाँ अपना स्टडी रूम है वहां पर जब हम पढ़ते हैं तो हम मौन पठन करते हैं। तो ये तो जरूरी थोड़ी नहीं है कि शिक्षक की देख रेख में ही जरूर पढ़ा जाता है मौन पठन। तो ऑप्शन नंबर बी वाला विकल्प जो सही हो जाएगा, ये विशेषता के अंतर्गत नहीं आएगा। ठीक, अब बाकी तीनों जो है विशेषता के अंतर्गत आएंगे मौन पठन का, तो इसका बी वाला विकल्प सही होगा। अब देखिए यहाँ वही बात है, और कुछ इंपॉर्टेंट चीज जैसे कि मौन पठन की विशेषताएं क्या-क्या है उसको देखते हैं। देखिए लिखित सामग्री को बिना आवाज निकाले पढ़ना मौखिक मौन वाचन या मौन पठन कह सकते हैं। इसकी विशेषता पहली है कि मौन वाचन में थकान कम होता है, आप मतलब धीरे धीरे पढ़ेंगे। मौन वाचन में नेत्र और मस्तिष्क सक्रिय होते हैं और मौन वाचन अवकाश का सदुपयोग करता है। ठीक, मौन वाचन में समय की भी बचत होती है और मौन वाचन के समय पाठक एकाग्रचित होकर ध्यान केंद्रित कर पढ़ता है। ठीक, तो ये मौन वाचन की या पठन की कह सकते हैं इंपॉर्टेंट विशेषताएं हैं, तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं प्रश्न नंबर दूसरा पर। प्रश्न नंबर दूसरा क्या कह रहा है इसको देखते हैं। प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है, थोड़ा रुकिए इसको जूम कर लेते हैं बस। देखिए प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है कि प्राथमिक कक्षाओं में तेज उच्चारण, देखिए तेज उच्चारण एवं लयात्मक लयात्मकता के प्रयोग के द्वारा पठन पर बल देने का मुख्य कारण क्या है। देखिए तेज उच्चारण और लयात्मकता के प्रयोग के द्वारा पठन पर बल देने का मुख्य कारण क्या है, ये पूछ रहा है, मुख्य कारण क्या है। देखिए इसका जो उत्तर वाला विकल्प होगा वागेंद्रियों जिसको ज्ञानेंद्रियां कहते हैं, को दृढ़करण का प्रयास किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी वाला विकल्प इसका भी सही हो जाएगा। और जैसे कि ये तीनों ऑप्शन है, ये विकल्प गए हैं, गलत हैं, आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा, इसका विकल्प बी वाला सही हो जाएगा। अब चलते हैं आगे, वही चीज यहाँ पर बताया गया है तो बी वाला विकल्प सही है उसका। अब चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरा। देखिए प्रश्न नंबर तीसरा कह रहा है कि जब दो या दो से अधिक विद्यार्थी मिलकर ऊंचे स्वर में पठन करते हैं तो ऐसे पठन को क्या कहते हैं। देखिए ऊंचे स्वर में पठन करते हैं, याद रखिएगा, अब ऊंचे स्वर में पठन तो कर रहे हैं। अब देखिए ऑप्शन आपके पास समवेत पठन, अनुकरण पठन, आदर्श पठन, गहन पठन। अब देखिए अनुकरण पठन तो हो नहीं सकता, आदर्श पठन तो हो नहीं सकता, गहन पठन आप कर ही नहीं सकते ऊंचे स्वर में, तो क्या करेंगे, समवेत पठन। अब देखिए यहां से पकड़ने वाली चीज मैं थ्योरी में आपको बताया था कि जब दो या दो से अधिक विद्यार्थियों की बात हो, यानी कि सामूहिक विद्यार्थियों की जब बात होती है, सामूहिक विद्यार्थियों की जब बात होती है तब, और वो भी ऊंचे स्वर में, तो उसको सामूहिक पठन भी कह सकते हैं या समवेत पठन भी कह सकते हैं। तो इसका विकल्प ए वाला विकल्प सही हो जाएगा तीसरा का। अब चलते हैं अगले प्रश्न, वही बात यहाँ पर लिखा गया है, ठीक। प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर चार कह रहा है कि आरंभिक पठन कौशल के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए क्या आवश्यक है। आरंभिक पठन कौशल के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए क्या आवश्यक है, आपको इसमें से बताना है। जो इस प्रश्न के अकॉर्डिंग ऑप्शन है, आपको इसमें से चूज करना है। देखिए इसमें जो विकल्प सही होगा, शिक्षक एवं बालक के मध्य आत्मीय संबंध होता है, काफी इंपॉर्टेंट। प्राथमिक स्तर पर अगर हम बात करें तो इस चीज को ज्यादा ध्यान रखा जाता है और आरंभिक पठन प्राथमिक स्तर पर ही कराया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए वाला विकल्प, देखिए और भी विकल्प महत्वपूर्ण है, लेकिन सबसे ज्यादा बेस्ट है शिक्षक एवं बालक के मध्य जो आत्मीय संबंध होता है वो काफी महत्वपूर्ण रखता है आरंभिक पठन कौशल में, ठीक। अति आवश्यक पूछा भी है इसमें, तो ए वाला विकल्प चौथा का सही हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर, और अगला प्रश्न हमारा पांचवा प्रश्न, वही बात यहाँ पर लिखा गया, तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न पांचवा है कि पठन कौशल का अंतिम उद्देश्य है। पठन कौशल का अंतिम उद्देश्य है, देखिए कठिन से कठिन शब्दावली का शुद्ध उच्चारण करना, उत्तम कोटि की अध्ययन सामग्री का चयन करना, समझ के साथ पढ़ने की क्षमता का विकास करना। तो पठन कौशल का अंतिम उद्देश्य पूछ रहा है, याद रखिएगा, और डी वाला विकल्प उपयुक्त सभी है। अब देखिए और भी विकल्प हो सकते हैं, लेकिन अंतिम उद्देश्य पूछ रहा है तो अंतिम उद्देश्य होता है, आप जब किसी चीज को पढ़ते हैं तो आपका उसका अंतिम उद्देश्य क्या होता है कि समझ के साथ पढ़ने की क्षमता का विकास करना उसका अंतिम उद्देश्य होता है पठन कौशल का। तो ऑप्शन नंबर सी वाला विकल्प सही हो जाएगा।
ए, पांचवा का सी। अब चलते हैं आगे और इसकी थ्योरी भी इंपॉर्टेंट है तो उसको भी देखते हैं। देखिए, पठन कौशल का अंतिम उद्देश्य समझ के साथ पढ़ने की क्षमता का विकास करना होता है। अगला पॉइंट लिखा है कि लिखित भाषा के ध्वन्यात्मक पठन को मौलिक पठन कहते हैं। बिना अर्थ ग्रहण किए पढ़ने को पठन नहीं कहा जा सकता। पठन की क्रिया में अर्थ ग्रहण करना आवश्यक होता है जो पठनकर्ता के ज्ञान एवं कौशल पर निर्भर करता है। तो देखिए, पठन कौशल पठनकर्ता के ज्ञान और कौशल पर निर्भर करता है। अगर आप किस तरह से उस चीज को पढ़ रहे हैं और उसका अर्थ ग्रहण कर रहे हैं तो वो आपके ज्ञान और कौशल पर निर्भर करेगा। अगला है पठन कौशल के उद्देश्य, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। पठन कौशल के उद्देश्य क्या क्या होते हैं? पहला, बालकों के स्वर में आरोह अवरोह यानी कि जो उतार चढ़ाव होता है वो रहना चाहिए। ऐसा अभ्यास कराया, आगे पढ़ लेते हैं, इसको बाद बताते हैं। आरोह अवरोह का ऐसा अभ्यास करा दिया जाए कि वे यथा अवसर भावों के अनुकूल स्वर में लोचा देखकर पढ़ सके। अब कभी-कभी होता है क्या है कि बालक जब पढ़ते हैं तो किसी चीज को तेज गति से, किसी चीज को धीरे गति से, किसी चीज को उच्च स्वर में और किसी चीज को निम्न स्वर में पढ़ते हैं। तो ऐसा उनके अंदर भाव आपको उत्पन्न कराना है कि वो जब ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो वो अपने आप को अनुकूलित कर रहे, ढाले, अपने लोचनता को उत्पन्न करें। ये चीज पहला आपका उद्देश्य है। दूसरा उद्देश्य है बालक को वाचन के माध्यम से शब्द ध्वनियों का पूर्ण ज्ञान कराना है। वाचन के माध्यम से शब्द ध्वनियों का पूर्ण ज्ञान कराना है, दूसरा पठन कौशल का उद्देश्य था। तीसरा, वाचन के माध्यम से शब्दों का उचित बल दिया जाता है पठन कौशल के अंतर्गत। और चौथा है, छात्र पढ़ कर उसका भाव समझे, दूसरों को भी समझाए और वाचन का यह उद्देश्य काफी इंपोर्टेंट होता है। तो छात्र पढ़कर उसका भाव भी समझे और दूसरों को भी समझाए, ये अगला उद्देश्य चौथा है। आगे चलते हैं और अगला हमारा क्वेश्चन आ जाता है छठवां नंबर पर। प्रश्न नंबर छह का रहा है कि नवीन जानकारी को शामिल करने के लिए वर्तमान स्कीमा, जो अवधारणा है, वर्तमान आपके अंदर जो ज्ञान है उसमें बदलाव की प्रक्रिया डैश डैश कहलाती है। इसको क्या कहते हैं? अगर ये प्रश्न पूछे तो ये जीन पियाजे से रिलेटेड प्रश्न है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, जीन पियाजे से रिलेटेड है और काफी इंपोर्टेंट प्रश्न है। जब आपके अंदर जो वर्तमान में स्कीमा है, ज्ञान है, उसमें जब आप नवीन जानकारी को सम्मिलित करते हैं तो उसमें बदलाव की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं समायोजन, समायोजन बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। एकोमोडेशन इस इंग्लिश में इसको कहा जाता है, तो इसका विकल्प बी वाला सही हो जाएगा। जब बदलाव की प्रक्रिया पूछे तब समायोजन होता है। अब जब समाहित की प्रक्रिया पूछे यानी कि आपको बदलाव नहीं करना है, उसको अपने अंदर समाहित कर लेता है, तो उसको आत्मसातीकरण कहते हैं। आगे प्रश्न इससे रिलेटेड आएगा, तो इसका बी वाला विकल्प सही हो जाएगा छठवां का। आगे चलते हैं, देखिए ए वाला विकल्प दिया गया है तो ये गलत है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा, इसका विकल्प का ऑप्शन ये गलत है, तो ए वाला बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। ठीक, यहाँ पर जो गलत छपा हुआ है तो आप आगे चलिए। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सात। देखिए उसी से रिलेटेड सातवां प्रश्न, प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है? अब देखिए वही चीज कर रहा था, उसमें बदलाव कर रहा था, इसमें वो नई जानकारी जोड़ना है, तो उसको हम क्या कहेंगे, आत्मसातीकरण कहा जाता है। ठीक, तो विकल्प आप लोगों के सामने, और देखिए वही विकल्प आप लोगों के सामने है, और इसमें विकल्प सी वाला विकल्प सही हो जाएगा, यानी कि नई जानकारी को अपने स्कीमा में समाहित कर लेना, बदलाव नहीं करना, ये चीज इसमें कहा गया है प्रश्न में, तो सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। वही चीज देखिए यहाँ पर लिखा गया है आत्मसातीकरण के बारे में। ठीक, अगला प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट है इसको देखते हैं। देखिए इसमें कह रहा है कि एक बच्चा अपनी मातृभाषा सीख रहा है, वह दूसरा बच्चा वही भाषा द्वितीय भाषा के रूप में सीख रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। दोनों निम्नलिखित में से कौन सी समान प्रक्रिया की त्रुटि कर सकते हैं? तो दोनों कौन सी समान प्रक्रिया की त्रुटि कर सकते हैं, तो कौन सी कर सकते हैं, तो वो त्रुटि होती है विकासात्मक त्रुटि कहलाती है, क्योंकि दोनों बच्चों का विकास अलग-अलग होता है, तो ये त्रुटि इसके अंतर्गत आ जाती है। सी वाला विकल्प सही हो जाएगा आठवां का। अब इसकी थ्योरी थोड़ा देख लेते हैं, वही चीज समझाएगा और कुछ नहीं। देखिए विकासात्मक त्रुटि के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा की गई भाषा त्रुटि का संबंध उसके द्वारा सीखी गई प्रथम भाषा से नहीं है, अपितु उसके द्वारा किसी अन्य भाषा के क्रम से की गई त्रुटि से है। तो इसीलिए मातृभाषा सीखने वाला बच्चा और उसी भाषा को द्वितीय भाषा के रूप में सीखने वाले बच्चे का विकासात्मक त्रुटि करेगा। अब देखिए एक बच्चा तो मातृभाषा सीख रहा है, लेकिन एक भाषा के लिए वो द्वितीय भाषा के रूप में कही गई है, तो दोनों को विकास तो अलग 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 भाई ना, तो उसी को हम किसमें कहेंगे, विकासात्मक त्रुटि में कहा जाता है। सी वाला विकल्प इसका सही था। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ कह रहा है कि एक वर्ष में शिशु जब आंख, कान व हाथों से सीखते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शामिल होता है? देखिए यहाँ चीज पहले किस चीज की बात की गई है, तो एक वर्ष में शिशु आंख, कान, हाथ से सीखते हैं, यानी वो कौन सा ज्ञान ले रहे हैं, तो इंद्रिय जनित ज्ञान कर रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर सी वाला विकल्प नौवां का भी सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, थ्योरी को इसको समझ लेते हैं, प्रश्न का जो उद्देश्य है वो समझ में आ जाएगा। इंद्रजनित या सांवेगिक गामक, सांवेदिक गामक स्तर एक वर्ष तक के शिशु आंख, कान, नाक, हाथों से सीखते हैं। यह अवस्था जन्म के उपरांत प्रथम दो वर्षों तक चलती है। इस स्तर पर बालक हाथों से चीजों को इधर उधर कर, चीजों की पहचान कर या किसी ध्वनि को सुनकर चिंतन प्रारंभ कर देता है। इस अवस्था में दौरान शिशु असहाय जीवधारी से गतिशील, अर्धभाषी और सामाजिक दृष्टि, दृष्टि से चतुर व्यक्ति बन जाते हैं। तो वो अपने इंद्रियों द्वारा ज्ञान को अर्जित करते हैं, उसी को इंद्रजनित गामक या सांवेदिक गामक संवेगों से ज्ञान का प्राप्त करना उसी को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। अब चलते हैं प्रश्न नंबर दस, काफी इंपोर्टेंट प्रश्न है, ये नैतिक से, नैतिकता से बताई गई है। अब देखिए आरंभिक पठन कौशल में बच्चे के ही बारे में बात किया जाता है, पढ़ाया जाता है। तो आरंभिक पठन कौशल में जब बच्चे की नैतिकता से भी प्रश्न बना है तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा। पहली चीज प्रश्न है कि रिया कक्षा रिया, रिया नाम की एक लड़की है, कक्षा पिकनिक तय करते हुए ऋषभ से सहमत नहीं है, यानी कि वो ऋषभ के जो मत है उसको सहमत नहीं है। वह सोचती है कि बहुत, बहुमत के अनुकूल बनाने के लिए नियमों का संशोधन किया जा सकता है। मतलब कि बहुमत के आधार पर वो अपनी जो, जो पिकनिक बनाने का जो तय किया गया है उसमें संशोधन हो सकता है सहपाठियों के द्वारा। तो यह सहपाठियों, सहपाठी विरोध है, मतलब कि वो एक दूसरे सहपाठी से तो सहमत नहीं है, वो चाहती है कि पिकनिक का जो समय है वो बहुमत के आधार पर निकाला जाए। और अगला पॉइंट कहा गया कि यह सहपाठी विरोध के अंतर्गत आ रहा है क्योंकि रिया जो है ऋषभ से सहमत नहीं है। तो पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, कौन सी नैतिक अवस्था के अंतर्गत आएगी? पियाजे की नैतिक अवस्था है चार बताई गई है, याद रखिएगा जब आप थ्योरी पढ़ेंगे तो। तो यह किसके अंतर्गत आएगा, यानी कि सबका तो साथ लिया जा रहा है इस प्रश्न में, तो इसमें नैतिक सहयोग के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन नंबर डी वाला विकल्प सही हो जाएगा, यानी कि सबसे सहयोग लिया जा रहा है पिकनिक की जो नैतिकता का निष्कर्ष निकालने के लिए। ठीक, तो ऑप्शन नंबर डी वाला विकल्प सही हो जाएगा दसवां का। अब चलते हैं अगले प्रश्न, वही बात यहाँ पर कहा गया है यानी कि इसमें दस ही प्रश्न थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, हमने आप लोग को करा दिया था। काफ़ी छोटा टॉपिक था तो इसीलिए प्रश्न भी इसमें कम है। तो चलिए दोस्त, अगर हमारा यह प्रयास आपको अच्छा लगा तो आप वीडियो को जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए इसके बाद हम Jivan kaushal भी स्टार्ट करेंगे और इसी के आधार पर Jivan kaushal भी आपको हम पढ़ाएंगे। तो चलिए दोस्त, वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, thank you for watching this video.